इस वीडियो में paschimi ghat एवं purvi ghat के बारे में जानेंगे। paschimi ghat अरब सागर के तट के समानांतर उत्तर में तापी नदी के मुहाने से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी अंतरीप तक लगभग 1600 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। paschimi ghat गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्य में फैली हुई है। इस प्रकार paschimi ghat भारत के छह राज्य में फैली हुई है। paschimi ghat purvi ghat की अपेक्षा अधिक ऊंची है। purvi ghat की औसत ऊंचाई लगभग 600 मीटर है, जबकि paschimi ghat की ऊंचाई 900 मीटर से 1600 मीटर है। paschimi ghat को स्थानीय रूप से अनेक नाम से जाना जाता है, जैसे महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक में सह्याद्री, तमिलनाडु में नीलगिरी, केरल एवं तमिलनाडु की सीमा पर अन्नामलाई एवं कार्डमम के नाम से जाना जाता है। 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा सह्याद्री को दो भाग उत्तरी सह्याद्री एवं दक्षिणी सह्याद्री में बांटती है। उत्तरी सह्याद्री की ऊपरी सतह पर बेसाल्ट लावा के निक्षेप पाए जाते हैं। उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कालसुबाई है। महाबलेश्वर उत्तरी सह्याद्री की अन्य प्रमुख ऊंची चोटी है। कालसुबाई एवं महाबलेश्वर महाराष्ट्र में है। महाबलेश्वर के नज़दीक से कृष्णा नदी निकलती है। दक्षिणी सह्याद्री मुख्य रूप से आर्कियन चट्टान, ग्रेनाइट एवं नीस से निर्मित है। दक्षिणी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कुदेरमुख है। कुदेरमुख कर्नाटक में है। पुष्पगिरी दक्षिणी सह्याद्री की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। paschimi ghat एवं purvi ghat नीलगिरी पहाड़ी में आपस में मिलती है। नीलगिरी पहाड़ी एक गांठ के रूप में कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्य की सीमावर्ती क्षेत्र में स्थित है। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी दोदाबेटा है। दोदाबेटा प्रायद्वीपीय पठार एवं दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। पर्यटन स्थल उडगमंडलम, जिसे ऊटी के नाम से जाना जाता है, नीलगिरी पहाड़ी पर स्थित है। केरल में नीलगिरी पहाड़ी पर शांत घाटी यानी साइलेंट वैली स्थित है। शांत घाटी सर्वाधिक जैव विविधता वाले क्षेत्रों में से एक है। नीलगिरी पहाड़ी के दक्षिण में केरल एवं तमिलनाडु की सीमावर्ती क्षेत्र में अन्नामलाई पहाड़ी स्थित है। अन्नामलाई पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। अनाईमुडी प्रायद्वीपीय पठार एवं दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है।
अन्नामलाई पहाड़ी के दक्षिण में कार्डमम पहाड़ी है। कार्डमम पहाड़ी के दक्षिण में नागरकोयल पहाड़ी है। अन्नामलाई पहाड़ी के पूरब में पालनी पहाड़ी है। पालनी पहाड़ी पर कोडाई कनाल हिल स्टेशन है। paschimi ghat पश्चिमी तट के समानांतर सतत रूप में फैली हुई है और इसे दर्रा के द्वारा पार किया जा सकता है। paschimi ghat के प्रमुख दर्रा हैं thal ghat darra, bhor ghat darra, pal ghat darra, सेंकोटा दर्रा। thal ghat darra महाराष्ट्र में है। thal ghat darra मुंबई को नासिक से जोड़ता है। मुंबई नागपुर कोलकाता रेल मार्ग एवं सड़क मार्ग thal ghat darra से गुजरता है। bhor ghat darra महाराष्ट्र में है। bhor ghat darra मुंबई को पुणे से जोड़ता है। मुंबई पुणे बेलगाम चेन्नई सड़क मार्ग एवं रेल मार्ग bhor ghat darra से गुजरता है। पालघाट दर्रा नीलगिरी पहाड़ी एवं अन्नामलाई पहाड़ी के बीच स्थित है। पालघाट दर्रा केरल राज्य में है। पालघाट दर्रा पलक्कड़ को कोयम्बटूर से जोड़ता है। सेंकोटा दर्रा सेंकोटा दर्रा अन्नामलाई पहाड़ी एवं कार्डमम पहाड़ी के बीच स्थित है। सेंकोटा दर्रा तिरुअनंतपुरम को मदुरई से जोड़ता है। प्रायद्वीपीय नदियों में से अधिकांश बड़ी नदियों का उद्गम स्थल paschimi ghat में है। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक जिला में paschimi ghat की ढाल से निकलती है। कृष्णा नदी महाराष्ट्र के paschimi ghat में महाबलेश्वर के नज़दीक से निकलती है। कावेरी नदी कर्नाटक के paschimi ghat के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। केरल की सबसे बड़ी नदी भरतपुझा नदी paschimi ghat की अन्नामलाई पहाड़ी से निकलती है। भरतपुझा नदी को पोनिनी नदी के नाम से भी जाना जाता है। वर्ष 2012 में यूनेस्को ने paschimi ghat को विश्व धरोहर स्थल यानी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की सूची में शामिल किया है। paschimi ghat को विश्व में सर्वाधिक संपन्न जैव विविधता वाली श्रेणी में रखा जाता है। paschimi ghat के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा के टकराकर ऊपर उठने के कारण paschimi ghat में पर्वतीय वर्षा होती है। paschimi ghat प्रायद्वीपीय पठार का ही एक भ्रंश का गार है। paschimi ghat एवं purvi ghat नीलगिरी पहाड़ी में आपस में मिलते हैं। purvi ghat प्राचीन मोड़दार अवशिष्ट पर्वत है। purvi ghat का विस्तार सतत रूप में नहीं है। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी इत्यादि नदियाँ purvi ghat से होकर बहती है।
और ये नदियाँ purvi ghat का अपरदन कर इसे अनेक भागों में बांट दिया है, इसलिए purvi ghat का विस्तार सतत रूप में नहीं है। purvi ghat मुख्य रूप से महानदी घाटी से लेकर दक्षिण में नीलगिरी पहाड़ी तक उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु राज्य में फैली हुई है। कर्नाटक एवं तमिलनाडु राज्य में paschimi ghat एवं purvi ghat दोनों घाट फैली हुई है। purvi ghat के मध्य भाग में दो पहाड़ी लगभग समानांतर रूप में फैली हुई है, जिनमें से पूर्वी पहाड़ी को बेलिकोंडा श्रेणी, पश्चिमी पहाड़ी को पालकोंडा श्रेणी कहते हैं। जिंदागद्दा चोटी, महेंद्रगिरी इत्यादि चोटी purvi ghat के प्रमुख चोटी है। purvi ghat के दक्षिण पश्चिम में सेवराय पहाड़ी एवं जवादी पहाड़ी है। यारकॉड हिल स्टेशन तमिलनाडु में सेवराय पहाड़ी पर स्थित है। महानदी एवं गोदावरी नदी के बीच वाले क्षेत्र में purvi ghat की वास्तविक ऊंचाई एवं पर्वतीय विशेषताएं देखने को मिलती है, क्योंकि इस क्षेत्र में जिंदागद्दा, महेंद्रगिरी जैसी ऊंची चोटी पाई जाती है। गोदावरी नदी एवं कृष्णा नदी ने purvi ghat का अपरदन कर चौड़ी घाटियों का निर्माण किया है। कावेरी नदी एवं पेन्नार नदी के बीच वाले क्षेत्र में मेलागिरी पहाड़ी स्थित है। मेलागिरी पहाड़ी चंदन के वन के लिए प्रसिद्ध है। आंध्र प्रदेश में उत्तर से दक्षिण दिशा में purvi ghat की प्रमुख पहाड़ियों का क्रम है नल्लामलाई पहाड़ी, बेलिकोंडा पहाड़ी, पालकोंडा पहाड़ी, नगारी पहाड़ी। तमिलनाडु में उत्तर से दक्षिण दिशा में purvi ghat की प्रमुख पहाड़ियों का क्रम है जवादी पहाड़ी, सेवराय पहाड़ी, पंचमलाई पहाड़ी, सिरुमलाई पहाड़ी।